C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ चौबीस, पूरे देश की बात, पृष्ठ एक सौ इक्यानवे। आज मालू के घर में बहुत चहल पहल है। चिट्टप्पन और उनका परिवार पाँच साल बाद घर आए हैं। पाँच साल पहले चिट्टप्पन की नौकरी अबू धाबी में लगी थी, तभी से वे वहीं रह रहे हैं। मालू और उसके अप्पा चिटप्पन के परिवार को लेने हवाई अड्डे गए। हवाई जहाज़ के पहुँचने के बाद सभी यात्रियों का सामान उतरने में काफ़ी समय लग गया। आखिरकार चिटप्पन, कुंजम्मा और बच्चे हवाई अड्डे से बाहर आते दिखाई दिए। शांता और शशि कितने बड़े हो गए हैं, अप्पा एकाएक बोल पड़े। सारा सामान टैक्सी में रखा और सब चल दिए मालू के घर की ओर। शांता, तुम इतने लंबे सफ़र के बाद थक गई होंगी। अप्पा बता रहे थे कि अबू धाबी भारत से बहुत दूर है, मालू ने कहा। अरे नहीं, हम तो बिल्कुल नहीं थके। माना अबू धाबी यहाँ से बहुत दूर है, पर हवाई जहाज़ से पहुँचने में हमें दो ही घंटे लगे। हवाई जहाज़ बहुत तेज़ जो दौड़ता है, शांता बोली। अध्यापकों के लिए मलयालम में चिटप्पन पिता का छोटा भाई, कुंजम्मा पिता के छोटे भाई की पत्नी अर्थात चाची। पृष्ठ एक सौ बयानवे। मालू यह सुनकर बहुत हैरान हुई। उसे याद आया जब वह अपने स्कूल के ट्रिप पर चेन्नई गई थी तो उसे ट्रेन में पूरे बारह घंटे लगे थे, लेकिन नक्शे में तो चेन्नई और कोच्चि बहुत पास दिखाई देते थे। हवाई अड्डे से घर तक के रास्ते में मालू, शांता और शशि ने बहुत सारी बातें की। मालू को याद आया कि वह जब अपने स्कूल के बच्चों के साथ ट्रिप पर गई थी तो उसे बहुत अच्छा लगा था। वह शांता से भी पूरे सफ़र की बात जानना चाहती थी। रेत ही रेत। मालू ने पूछा, क्या तुमने हवाई जहाज़ से बहुत सी मज़ेदार चीज़ें देखी? हाँ, ज़्यादातर हवाई जहाज़ से बादल ही बादल दिखाई दिए, क्योंकि हवाई जहाज़ बादलों से बहुत ऊपर उड़ रहा था। इससे पहले कुछ समय तक तो नीचे रेत ही रेत दिखाई दी, पर रेत का रंग बदलता रहा। कभी सफ़ेद, कभी भूरा तो कभी पीला, लाल या काला। कभी-कभी उन्हें रेत के पहाड़ भी दिखाई दिए। फिर नीचे ज़मीन दिखाई देनी बंद हो गई। शांता बोली।
शशि ने आगे कहा, इन्हें रेत के टीले भी कहते हैं। तब मालू बोल पड़ी, मैंने तो केवल समुद्र के किनारे ही रेत देखी है। तब चिटप्पन बोले, तब तो तुम्हें अबू धाबी ज़रूर आना चाहिए। पृष्ठ एक सौ तिरानवे। उन्होंने बताया कि अबू धाबी और आसपास के देश रेगिस्तानी इलाके में हैं। शहर से थोड़ी ही दूर जाओ तो चारों ओर दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है। ना कोई पेड़, ना ही हरियाली, केवल रेत। केरल में बने अपने घर के आसपास की हरियाली और ठंडे पानी को मैं बहुत याद करती थी। अब यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा है, कुंजम्मा बोली। बारिश कैसी होती है, यह बात तो शांता और शशि भूल ही गए। वैसे भी रेगिस्तान में बारिश नहीं होती। वहाँ पानी सचमुच बहुत कीमती है। वहाँ ना बारिश है, ना ही नदियाँ, ना झील और ना ही तालाब। ज़मीन के नीचे भी वहाँ पानी नहीं है, चिटप्पन ने कहा। शशि ने बीच में ही कहा, लेकिन वहाँ रेतीली ज़मीन के नीचे तेल होता है, इसलिए तो वहाँ पेट्रोल आसानी से मिल जाता है। वहाँ पेट्रोल पानी से सस्ता है, चिटप्पन ने बताया। बातें करते करते सब मालू के घर पहुँच गए। टैक्सी से उतरते ही शशि और शांता आसपास इतने सारे फलों के पेड़ देखकर हैरान रह गए। नारियल, केले, पपीते, सुपारी, कटहल, कितनी ही तरह के पेड़। शशि बोली, अबू धाबी में तो सिर्फ़ खजूर के ही पेड़ दिखाई देते हैं, क्योंकि वही एक ऐसा पेड़ है जो वहाँ उग सकता है। पृष्ठ एक सौ चौरानवे। कितने सुंदर तोहफे और फ़ोटो। सबसे मिलने के बाद कुंजम्मा ने अपने बैग और अटैची खोले। वे सभी के लिए तोहफे लाई थीं और खजूर भी, मीठे मीठे और स्वादिष्ट। शशि ने मालू को अबू धाबी में चलने वाले नोट और सिक्के भी दिखाए। शांता ने बताया कि वहाँ अलग तरह के रुपए होते हैं, जिन्हें दिरहम कहा जाता है। उन पर वहाँ की अरबी भाषा में कुछ लिखा होता है। उन्होंने अपने घर और आसपास की जगहों की तस्वीर भी दिखाई। चिटप्पन ने मालू को एक ग्लोब निकाल कर दिया। बोले, मालू, ढूंढो, अबू धाबी कहाँ है और केरल कहाँ? सब बच्चे ग्लोब पर अलग अलग जगह ढूंढकर मज़े लेने लगे। मालू ने चेन्नई और कोच्चि भी ढूंढा।
शाम को बरामदे में बैठे सभी ठंडी ठंडी हवा का मज़ा ले रहे थे और अबू धाबी की तस्वीरें देख रहे थे। बहुत ऊँची ऊँची इमारतें और उनमें बड़ी बड़ी शीशे की खिड़कियाँ। उनको देख मालू झट बोली, इन खिड़कियों से कितनी ठंडी हवा आती होगी? चिट्टप्पन बोले, अबू धाबी में खिड़कियाँ खोलने का तो सवाल ही नहीं उठता। बाहर बहुत गर्मी होती है। ज़्यादातर जगह तो एयर कंडीशनर चलते हैं। गर्मी की वजह से वहाँ के लोग ढीले ढाले सूती कपड़े पहनते हैं और पूरा शरीर और सिर भी ढक कर रखते हैं। इससे वे तेज़ धूप से बच जाते हैं। पृष्ठ एक सौ पचानवे। मालू को वहाँ की तस्वीरें देखने में बहुत मज़ा आ रहा था। उसे कितनी सारी नई नई बातें भी सुनने को मिल रही थीं। वह हर तस्वीर से अपने शहर की तुलना भी कर रही थी। उसने सोच लिया कि वह अबू धाबी की एक रिपोर्ट भी अपनी कक्षा के लिए तैयार करेगी। चर्चा करो और लिखो। तुम भी अपने शहर की तुलना अबू धाबी से करते हुए एक छोटी सी रिपोर्ट तैयार करो। उसमें तस्वीरें या चित्र बनाकर भी लगा सकते हो। अपनी रिपोर्ट में इन बातों के बारे में लिखना मत भूलना। जलवायु और मौसम, पेड़ पौधे, लोगों का पहनावा, इमारतें, सड़कों पर वाहन, भाषा खान पान रेगिस्तानी इलाके में पेड़ पौधे कम क्यों होते हैं? क्या तुम्हारी जान पहचान के कोई व्यक्ति किसी और देश में रहते हैं? पृष्ठ एक सौ छियानवे। वे वहाँ कब से रहते हैं? वे वहाँ पढ़ाई करने गए थे या काम करने? क्या उनके वहाँ जाने का कोई अन्य कारण था? यहाँ कुछ रुपयों के चित्र दिए गए हैं। पाँच रुपया, दस रुपया, सौ रुपया का नोट और पाँच सौ रुपये का नोट। आपको बताना है कौन सा नोट कितने मूल्य का है। पृष्ठ एक सौ सत्तानवे। ये कौन से देश के नोट हैं? तुम कैसे जानोगे? नोटों पर किसकी तस्वीर बनी है? क्या नोटों पर मूल्य के अलावा और भी नंबर लिखे हैं? क्या दो नोटों पर एक ही नंबर छपा हो सकता है? एक दस रुपए के नोट को ध्यान से देखो। इस पर लिखी कितनी भाषाओं को तुम पहचान सकते हो? किसी एक नोट पर लिखे बैंक का नाम लिखो।
सिक्कों का मिलान करो। तुम कितने सिक्कों को पहचान सकते हो कि वो कितने मूल्य के हैं? बताओ। पृष्ठ एक सौ अठानवे। सिक्कों पर मूल्य के अलावा और क्या-क्या लिखा है? यहाँ फिर कुछ नोटों के चित्र हैं। इन नोटों को देखकर ये बताना है कि क्या ये सभी नोट भारत के हैं। जो नोट भारत के नहीं हैं उन पर लाल निशान लगाना है। पता करो और लिखो कि ये नोट कहाँ के हैं। Dur Desh ki Baat. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का चौबीसवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.